नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और दोस्तों हमेशा की तरह आशा यही करता हूं कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। दोस्तों यहां से मिलने वाला डीप analysis और बेस्ट प्रेडिक्शन जिसकी दम पर आप शानदार विनिंग कॉम्बिनेशन सेट कर पा रहे होंगे, जो आपको ग्रैंड लीग और HEAD TO HEAD दोनों ही प्रकार की लीगों में काफ़ी अच्छी दोस्तों विनिंग करा कर दे रहा होगा। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सी एस और WW दोनों ही टीमों के बीच खेले जाने वाले आज के t10 मुकाबले के बारे में। तो टीम का कॉम्बिनेशन सेट करने से पहले जान लेते हैं दोनों ही टीमों का अब तक टूर्नामेंट में सफ़र कैसा रहा है। सबसे पहले सीएस टीम के बारे में बात करें तो दो मुकाबले इन्होंने इस टूर्नामेंट में खेले हैं। दोस्तों ये पहला ही मुकाबला इनका बिना किसी रिजल्ट के, यानी दोस्तों इसका किसी प्रकार का कोई परिणाम नहीं आया है और ये समाप्त हो गया है। वहीं अगले मुकाबले की बात करें दोस्तों तो ये मुकाबला इन्होंने जीता है। वहीं अगर WW के बारे में बात करें तो दो मुकाबले यहाँ पर खेले हैं, एक मुकाबले में जीत और एक मुकाबले में इन्हें हार मिली है। दोनों ही टीमों के दोस्तों यदि बैटिंग के बारे में बात करें तो दोनों ही टीमों ने अपने पहले पहले मुकाबले में दोस्तों काफ़ी बड़ा स्कोर किया है। सीएस की बात करें तो जो मुकाबला इन्होंने खेला है वहां पर दोस्तों 120 रन बनाए थे दो विकेट के नुकसान पर। वहीं अगर WW के बारे में बात करें तो दोस्तों पहले मुकाबले में 118 रन बनाए थे दो विकेट के नुकसान पर, लेकिन अगले ही मुकाबले में ये टीम 35 रन पर दोस्तों ऑल आउट हो गई थी। वहीं अगर दोनों ही टीमों की बॉलिंग डिपार्टमेंट की बात करें तो सीएस ने सामने वाली टीम के आठ विकेट गिराए हैं और दोस्तों सीएस के पास अच्छे बॉलर भी हैं, तो इसका मतलब ये है दोस्तों हमें सीएस के बॉलरों पर काफ़ी ध्यान देना पड़ेगा। वहीं अगर WW के बारे में बात करें तो पहले मुकाबले में इन्होंने सामने वाली टीम के 10 और दूसरे मुकाबले में सामने वाली टीम के 9 विकेट इन्होंने गिराए हैं। यानी देखा जाए दोस्तों ओवरऑल दोनों ही टीमों को तो हमें हमें दोस्तों सबसे ज़्यादा बॉलर को आज ध्यान में रखकर टीम बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे हमारे हर प्लेयर के बारे में। दोस्तों यहाँ पर डीप analysis करके आए हैं और शानदार प्रेडिक्शन आपके लिए देने वाले हैं। दोस्तों बात करें इस बॉलिंग डिपार्टमेंट पे आप थोड़ी सी नज़र डालो तो यहाँ पर आपको देखने वाले हैं दोस्तों अमीर आजिम और अजीब खान। ये दोनों ही दोस्तों अपने अपनी टीम के लिए ओपन कर रहे हैं और दो दो ओवर का स्पेल भी कंप्लीट करते हैं। तो दोस्तों इसलिए हम आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं कि आप वीडियो को बिना स्किप के आपको देखना है। दोस्तों वीडियो को आपको एकदम ध्यान से देखना है और चैनल पर दोस्तों पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। और साथ ही साथ दोस्तों यदि आप हमारे TELEGRAM CHANNEL से नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, बड़ी आसानी से आप वहां से हमसे जुड़ सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों नज़र डालने वाले हैं हम विकेट कीपिंग सेक्शन से। तो यहाँ पर हमारे सामने दो बल्लेबाज दिखाई दे रहे हैं, जिसका दोस्तों पहला नाम है अपन बाम मोहम्मद के बारे में बात करें तो इनका बैटिंग ऑर्डर नवे नंबर पर आता है, इसलिए दोस्तों हम किसी प्रकार की लीग में इन्हें अपनी टीम में शामिल नहीं करेंगे। लेकिन वहीं अगर बात करें अम्मार हजलन के बारे में तो दोस्तों अभी तक तो इनकी बैटिंग नहीं आई है, क्योंकि पहला मुकाबला सीएस का रहा है वो रद्द हो गया था और दूसरे मुकाबले में मात्र इनके दो विकेट गिरे थे, तो ऐसे में इनकी बैटिंग नहीं आई है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें ये बल्लेबाज पांचवें नंबर पर बल्लेबाजी करता है और इनके पुराने रिकॉर्ड्स भी काफ़ी शानदार हैं। तो ऐसे में दोस्तों हम विकेट कीपिंग सेक्शन से मात्र एक प्लेयर के साथ जाना चाहते हैं, दोस्तों हम हजालन के साथ जाना यहाँ पर पसंद करेंगे। वहीं दोस्तों अब बात करें यदि बल्लेबाजी सेक्शन से, तो सबसे पहला नाम आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है दोस्तों, जिसका नाम है अहमद फैज़। अहमद फैज़ की बात करें तो सीएस के लिए नंबर तीन पर ये बल्लेबाजी करते हैं और इनके दोस्तों जो करियर बैटिंग ऑर्डर है वो भी नंबर तीन पर रहा है और काफ़ी शानदार दोस्तों ये बल्लेबाज हैं। और बात करें दोस्तों, जैसा कि हमने वीडियो में कहा था कि हम बॉलर्स पर ज़्यादा नज़र रखने वाले हैं, लेकिन कोशिश यही करने वाले हैं कि दोनों ही टीमों के हम टॉप ऑर्डर के बल्लेबाजों को अपनी टीम में खिलाएँ। दोस्तों पहले मुकाबले में इनकी बैटिंग नहीं आई क्योंकि पहला मुकाबला रद्द हो गया था, दूसरे मुकाबले में चौदह रन इनके बल्ले से निकले हैं। वहीं अगर दोस्तों बात करें अपन शेफुल्ला मलिक के बारे में, तो शेफुल्ला मलिक की दोस्तों बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो नंबर चार और नंबर पाँच इनका एवरेज बैटिंग ऑर्डर रहता है। हालांकि दोनों ही मुकाबले में इनकी बैटिंग नहीं आई है क्योंकि दोस्तों पहले मुकाबला पानी कारण रद्द हो गया था, दूसरे मुकाबले में दो ही विकेट टीम के गिरे हैं। लेकिन दोस्तों नंबर चार पर बैटिंग कर रहे हैं तो ऐसे में आप इन्हें नंबर अपनी टीम में दोस्तों शामिल कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें असलान खान मलिक के बारे में, तो दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए नंबर चार पर ये बैटिंग करते हैं। और दोस्तों बात करें डब्ल्यू डब्ल्यू का जो मिडिल ऑर्डर का बल्लेबाज है दोस्तों वो बिल्कुल फॉर्म में नहीं है और उनका रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छे नहीं है, यानी जो कि दोस्तों टॉप ऑर्डर के इनके बल्लेबाज हैं हम उनको ही टीम में रखने वाले हैं। मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाजों दोस्तों हम यहाँ पर ड्रॉप करने वाले हैं। और देखा जाए दोस्तों खान मलिक के बारे में बात करें तो नंबर चार पर बैटिंग करते हैं। पहले मुकाबले में बैटिंग नहीं आई, लेकिन दूसरे मुकाबले में ये जीरो पर ही आउट हो गए थे। और जो आपको ये पॉइंट दिखाई दे रहे हैं चौदह पॉइंट दोस्तों, इनमें एक कैच रहा है जिसके आठ पॉइंट इनको मिले थे। इसके बाद दोस्तों बात करें जेड जुल्क फिले, जो जेड जुल्क फिले के बारे में, तो टीम के लिए लगातार नंबर एक पर ओपन करते हैं। और दोस्तों आपको बात करें जो आपको ये नाम दिखाई दे रहा है जुबेदी जुबेदी जुल्क फिल के बारे में बात कर रहे हैं, ये आपको और कहीं फैंटेसी ऐप में यदि आप खेलते हैं तो दोस्तों जुबेदी जुल्क फिले अहमद के नाम से भी आपको दिख सकते हैं, यानी दोस्तों जेड अहमद के नाम से भी दिख सकते हैं। ये बल्लेबाज ऐसा है अपनी टीम के लिए ओपन कर रहा है। जैसा कि पहला मुकाबला रद्द हो गया था उसमें इनकी बैटिंग नहीं आई, लेकिन दूसरे ही मुकाबले में इकतीस रनों की शानदार पारी इनके बल्ले से निकली है। और दोस्तों हंड्रेड परसेंट आप इन्हें अपनी टीम में रखने वाले हैं। हालांकि ये दोस्तों बल्लेबाज बॉलिंग नहीं करता है। इसके बाद दोस्तों बात करें यदि अमीरुल श्यामी के बारे में, तो बानवे परसेंट लोगों ने इन्हें अपनी टीम में सेलेक्ट किया है। दोस्तों ये एक ऐसा बल्लेबाज है, मतलब दोस्तों बल्लेबाजी सेक्शन में दिया हुआ है, लेकिन दोस्तों ये एक ऐसा बॉलर है जो बल्लेबाजी नहीं करता है। दसवें नंबर पर दोस्तों इनकी बल्लेबाजी आती है। और बात करें तो दोनों मुकाबलों में दो दो ओवर फेंकने के साथ दो दो विकेट अपनी टीम के लिए निकाले हैं। ऐसे में हंड्रेड परसेंट दोस्तों हम इन्हें अपनी टीम में शामिल करने वाले हैं। देखा जाए दोस्तों तो हम पूरी कोशिश करेंगे कि दोनों ही टीमों से हम बीस ओवर कवर कर सकें। ऐसे में दोस्तों दो ओवर हमने यहाँ पर कवर कर लिए हैं। दोस्तों अब यदि बात करें आगे अपन डी हाजमी के बारे में यहाँ पर बात करें तो नंबर सात पर ये बैटिंग करते हैं। और दोस्तों बात करें तो बैटिंग के लिहाज से हमें देखा जाए तो बैटिंग सेक्शन में है, लेकिन बैटिंग लिहाज से हम इन्हें अपनी टीम में शामिल नहीं करेंगे क्योंकि ये दोस्तों बॉलिंग करते हैं। हालांकि दो मुकाबले खेले हैं और पहले ही मुकाबले में इन्होंने बॉलिंग की है, यहाँ पर एक ओवर में ही दो विकेट निकाल कर दिए हैं और दूसरे मुकाबले में इन्होंने बॉलिंग नहीं की है। तो ऐसे में दोस्तों ये अभी देखते हैं, यदि हमको यहाँ से अच्छे प्लेयर मिलते हैं तो उनको, इनको रखने वाले हैं नहीं हैं और नहीं मिलते दोस्तों तो ये हमारी टीम में शामिल रहने वाले हैं। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर हमको दो से तीन प्लेयर ऐसे मिलने वाले हैं जो कि दोस्तों हमारे लिए काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस दिला सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करें आमिर खान मलिक और दोस्तों मुंडी दोस्तों मुनी एंडी के बारे में, तो दोनों ही बल्लेबाज अपनी टीम के लिए दोस्तों बात करें खान मलिक ओपन और मुनि दोस्तों मुनी एंडी नंबर तीन पर बैटिंग करते हैं। यानी देखा जाए सबसे पहले खान मलिक के बारे में यदि बात करें तो पहले मुकाबले में बावन रन इनके बल्ले से निकले थे और दूसरे मुकाबले में दोस्तों हालांकि जीरो पर आउट हो गए थे, पर अच्छी बात दोस्तों ये है कि दोनों ही मुकाबलों में इन्होंने एक एक ओवर फेंका है और दोनों ही मुकाबलों में एक एक विकेट लेने में ये कामयाब रहे हैं। और दोस्तों खान मलिक के बारे में एक और बात यह है कि टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा रन बनाने के मामले में नंबर दो पर यह बल्लेबाज रहा है। वहीं अगर बात करें दोस्तों एस मुनियंडी के बारे में तो दोस्तों ये टूर्नामेंट में नंबर वन रहा है सबसे ज़्यादा रन बनाने के मामले में, नंबर तीन पर ये बल्लेबाजी करता है। पहले मुकाबले में तिरसठ और दूसरे मुकाबले में दोस्तों चार रन इनके बल्ले से निकले हैं। पहले मुकाबले में बॉलिंग नहीं की है, लेकिन दूसरे मुकाबले में दोस्तों दो ओवर इन्होंने कंप्लीट कर कर एक विकेट अपनी टीम के लिए निकाला है। यानी देखा जाए दोस्तों तो हमने दो दो ओवर बल्लेबाजी सेक्शन से कवर किए हैं और लगभग तीन ओवर दोस्तों इन दोनों को मिलाकर हम आसानी से कवर करने वाले हैं। दोस्तों अब बात करें यदि लोकमान नूर हकीम शहर के बारे में, दोस्तों पहले मुकाबले में इन्होंने बॉलिंग नहीं की, लेकिन दूसरे मुकाबले में दो ओवर फेंकने के बाद तीन विकेट अपनी टीम के लिए लिए हैं। दोस्तों इनके पुराने रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छे हैं, तो देखा जाए तो दोस्तों हम इन्हें अपनी टीम में ज़रूर शामिल करने वाले हैं। दोस्तों अब बात करें यदि फितरी शाम के बारे में तो 82 परसेंट लोगों ने इन्हें अपनी टीम में सेलेक्ट किया है। दोस्तों फितरी शाम नंबर चार पर ये बैटिंग करने आए थे और दोस्तों बात करें तेरह रन इनके बल्ले से निकले थे, दो ओवर फेंकने के साथ दोस्तों दो विकेट इन्होंने अपनी टीम के लिए निकाले हैं। यानी देखा जाए दोस्तों तो हर प्रकार से हम इन्हें टीम में शामिल करने वाले हैं। दोस्तों काफ़ी शानदार ये ऑलराउंडर हैं, रन बनाने के साथ साथ दोस्तों ओवर भी हमारे लिए कर कर ये देने वाले हैं। देखा जाए दोस्तों तो ऐसे में हम लगभग चार बॉलरों को यहाँ पर कवर कर चुके हैं। और दोस्तों अब बात करें यदि अगले बल्लेबाज, अगले ऑलराउंडर जिसका नाम है दोस्तों नूरवीरा जाजमिया, पहले मुकाबले में बॉलिंग इन्होंने नहीं की क्योंकि मुकाबला दोस्तों रद्द हो गया था। दूसरे मुकाबले में एक ओवर फेंका, हालांकि कोई विकेट इनको नहीं मिला है। दोस्तों देखते हैं आगे यदि हमको और बॉलर अच्छे मिलते हैं तो वहाँ पर हम उनको लेने वाले हैं, इनको ये ऐसे में दोस्तों हम ड्रॉप करने वाले हैं। और दोस्तों दोस्तों बॉलिंग डिपार्टमेंट पर आते हैं और बात करते हैं सबसे पहले एक कमाल आलिफ के बारे में। 35% लोगों ने इन्हें अपनी टीम में सेलेक्ट किया है। दोस्तों पहले मुकाबले में इन्होंने बॉलिंग नहीं की है क्योंकि पहला मुकाबला दोस्तों पानी के कारण रद्द हो गया था और दूसरे मुकाबले में बात करें तो दो ओवर फेंकने के बाद दो विकेट अपनी टीम के लिए लिए हैं, लेकिन मात्र 35% लोगों ने अपनी टीम में सेलेक्ट किया है। लेकिन आपको सलाह है दोस्तों आप इन्हें हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में रख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं मोहम्मद आमिर आजिम के बारे में। तो टीम के लिए दोनों मुकाबलों में इन्होंने ओपन किया है और ओपन करते हुए दोस्तों पहले मुकाबले में हालांकि जीरो बनाए, लेकिन दूसरे मुकाबले में दस रन इनके बल्ले से निकले और साथ ही साथ दोस्तों दोनों ही मुकाबलों में दो दो ओवर इन्होंने फेंके हैं। पहले मुकाबले में एक और दूसरे मुकाबले में दो विकेट टीम के लिए निकाले हैं। यानी देखा जाए दोस्तों तो ये आपके लिए सबसे शानदार कैप्टन और वाइस कैप्टन की भूमिका आसानी से निभाने वाला है। इसके अलावा दोस्तों बात करें अब्दुल राशिद अहद के बारे में, तो टीम के लिए नंबर छः पर हालांकि बैटिंग करते हैं, बैटिंग ऑर्डर नीचे है, लेकिन फिर भी सोलह रन दोस्तों इनके बल्ले से एक मुकाबले में निकले हैं। पहले मुकाबले में दो और दूसरे मुकाबले में एक ओवर फेंका है। पहले मुकाबले में दो और दूसरे मुकाबले में एक विकेट टीम के लिए निकाल कर दिया है। यानी ऐसे में दोस्तों आप इन्हें हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जैसा कि हमने वीडियो की शुरुआत में ही कहा था कि हम बॉलर्स पर सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाले हैं और उन्हीं को अपनी टीम में जगह देने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें अजीब खान के बारे में, तो पहला मुकाबला पानी के कारण जो रद्द हुआ था उसमें दोस्तों कोई परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन अगले ही मुकाबले में दोस्तों टीम के लिए इन्होंने ओपन किया है। अड़तालीस रन इनके बल्ले से निकले हैं, दो ओवर एक ओवर फेंकने के साथ दोस्तों एक विकेट भी अपनी टीम के लिए निकाला है। यानी देखा जाए दोस्तों तो यहाँ से एक दो और बात करें दोस्तों राशिद चार, तो तीन प्लेयर और दोस्तों आजीब खान चार प्लेयरों को हम आपको टीम में सलाह लेने की दोस्तों टीम में ज़रूर सलाह देने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों सबसे अच्छी बात बल्लेबाजी के साथ साथ दोस्तों बॉलिंग भी ये हमारे लिए कर कर दे रहे हैं। इन चारों को दोस्तों आपको अपनी टीम में रखना है। वहीं अगर दोस्तों बात करें विजय उन्नी के बारे में, तो आप इनको भी अपनी टीम में ज़रूर रखें जब आप HEAD TO HEAD की टीम बना रहे हैं, क्योंकि दोनों मुकाबले में दो दो ओवर इन्होंने फेंके हैं। हालांकि विकेट दोस्तों पहले मुकाबले में दो और दूसरे मुकाबले में एक विकेट निकाला है, तो आप इनको भी आसानी से अपनी टीम में जगह दे सकते हैं। यानी देखा जाए दोस्तों तो पाँच बॉलरों के साथ आप अपनी टीम यहाँ से बना सकते हैं। ऐसे में दोस्तों तीन बॉलरों को लेंगे, एक विकेट कीपर को अपन यहाँ से लेने वाले हैं और दो ऑलराउंडर को अपनी टीम में रखने वाले हैं। इस प्रकार आप HEAD TO HEAD की काफ़ी शानदार टीम यहाँ से तैयार कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि जो सामने वाला HEAD TO HEAD की टीम बनाएगा उस वो पाँच बॉलरों के साथ दोस्तों कभी अपनी टीम नहीं बनाएगा। ऐसे में आपके जीत के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों आपके खुद के मन में आ रहा होगा कि हम पांच बॉलरों को टीम में लेकर कैसे टीम बनाएं। लेकिन दोस्तों जैसा हमने बताया इनमें से दो तो ऐसे बल्लेबाज हैं जो ओपन करते हैं। यानी देखा जाए तो यहाँ पर हम मात्र तीन ही बॉलर्स को ले रहे हैं और दोस्तों हमारे लिए काफ़ी शानदार HEAD TO HEAD की टीम हम तैयार कर रहे हैं। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें दोस्तों, और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।